नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। किसी ने भगवान को देखा है? सब कहेंगे सबने देखा है। कोई कहेगा भगवान ऐसे दिखते हैं, कोई कहेगा भगवान वैसे दिखते हैं। अगर दस लोगों को एक पेन या कलर दे दिए जाए और एक कागज दे दिया जाए और बोला जाए कि किसी एक भगवान की, भगवान श्री कृष्ण की बात कर लें, भगवान शिव की बात कर लें, किसी भी भगवान की बात कर लें, आप उनकी फोटो बनाइए इस कागज के ऊपर जैसे आपने देखा था, तो सब अलग-अलग तरीके की फोटोएं बनाएंगे, अलग-अलग उनका चेहरा होगा, अलग किसी के बाल अलग होंगे, कोई कुछ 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 कुछ, सबका अलग-अलग होगा, एक दूसरे से मैच खाता हुआ नहीं होगा। तो कहते हैं ना, जिसने जिस रूप में भगवान को देखा, जैसे देखा वैसे ही भगवान का वर्णन कर दिया। भगवान को वास्तविकता में किसी ने नहीं देखा है, लेकिन सबने देखा है। अब जो चीज दिखती नहीं है, बस भगवान को महसूस करते हैं हम, क्योंकि वो हमारे शरीर के रग रग में है, कण कण में है। तो इसी भगवान से जब हम प्रार्थना करते हैं कि भगवान हमारे आगे आने वाले वक्त को बहुत बेहतर बना देना, भगवान मेरे बच्चों की जिंदगी को संवार देना, मेरे मेरी पत्नी का स्वास्थ्य सही कर देना, उसकी नौकरी सही कर देना, पति का व्यापार सही कर देना, मेरे माता-पिता की रक्षा करना, उनकी सेहत अच्छी करना, हम ये सब भगवान से मांगते हैं। उस भगवान से मानते हैं जिसका हर व्यक्ति की नजरों में अलग स्वरूप है। इसीलिए कहा गया है ना, भगवान अनंत है, भगवान को आप पकड़ नहीं सकते हो। जिस रूप में आप चाहोगे भगवान उस रूप में आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार अगस्त के महीने में भगवान आपको पांच वो रूप दिखाएगा। अगस्त के महीने में भगवान वृषभ राशि के जातक जातिकाओं को वो पांच रूप दिखाएगा, वो पांच सफलता दिखाएगा या सफलता की राह दिखाएगा भगवान, जिस पर चलकर आप सफल हो जाएंगे। आप चाहे दिल्ली में रहते हो, चाहे मद्रास में रहते हो, चाहे उत्तर प्रदेश में रहते हो, चाहे अमेरिका में रहते हो, चाहे जर्मनी में रहते हो, ईश्वर आपको राह दिखाएगा और ये पांच शुभ संकेत आपको देगा अगर आप वृषभ राशि के जातक या जातिका हैं। इन संकेतों में भगवान का रूप छुपा हुआ है और भगवान का जब रूप जैसा आप चाहते थे वैसा आपके सामने आ जाए तो काम आसान हो जाते हैं।
कई बार हम सोचते हैं ना आंख बंद करके कि भगवान ये काम हो जाए और वो काम तुरंत हो जाता है, तो उसी रूप में भगवान आपके सामने आ जाते हैं। अब भगवान के इस महिमा को आप देखेंगे अगस्त के महीने में। सभी जातक जातिकाएं जो भी वृषभ राशि के हैं, पांच शुभ संकेत भगवान दे रहे हैं आपको मालामाल करने के लिए, आपको खुशहाल करने के लिए। पहला शुभ संकेत जो आपको मिलेगा, उससे पहले मैं कहूंगा, अभी तक अगर आपको मेरी बात सही लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें, ये घंटी वाला निशान दबा दें। आपको पहला शुभ संकेत देंगे शुक्रदेव। पहले सात दिन धन भाव में, फिर पराक्रम भाव में। पैसे और प्यार की बारिश होगी। शुक्र अगस्त में आपको पैसा भी देंगे, प्यार भी देंगे, मान भी देंगे, सम्मान भी देंगे, आपको परिवार का साथ भी देंगे, भाई बहनों का साथ भी प्राप्त होगा। सामाजिक रूप से आप काफी सक्रिय होंगे। आपको यह वक्त, यह मौका बहुत ही किस्मत से मिल रहा है। भगवान आपको तरक्की की राह पर ले जाएंगे। आप अपनी गलतियों को सुधारने का भी मौका पाएंगे और अपनी गलतियों को सुधार कर, सही कर कर सही राह पर चल पड़ेंगे। व्यापार बढ़िया हो जाएगा, नौकरी में बढ़िया हो जाएगा, नौकरी में बदलाव, नए व्यापार की शुरुआत, आपके दिमाग में नए नए आइडियाज आएंगे। प्रेमी प्रेम का, पति पत्नी, दोस्त यार सब सुखद जीवन को बिताएंगे। बच्चों की पढ़ाई लिखाई शानदार होगी, विदेश जाने के योग बनेंगे, उच्च शिक्षा प्राप्त होगी। आपकी कड़ी मेहनत आपको सफलता दिलाएगी। बड़ी धनराशि आपके समक्ष आ सकती है, शानदार जीवन होगा, अमीर ससुराल से रिश्ता जुड़ सकता है, धन दौलत तेज रफ्तार से आपकी तरफ बढ़ेगी। किसान हैं तो जमीन से पैसा कमाएंगे, कारीगर हैं तो हाथ से, हाथ के हुनर से पैसा कमाएंगे, दिमाग के हुनर से भी पैसा कमाएंगे, पशुपालन से लाभ होगा, जुबान से दिल जीत लेंगे, यानी गले से निकलने वाली आवाज और वाणी दूसरे को दीवाना बना देगी। यात्रा से लाभ होगा, सभी के दिलों पर राज करेंगे, प्रेम और धन की वर्षा ईश्वर करेंगे। आपने जो मांगा था वो पूरा हो जाएगा। दूसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा बुध देव की कृपा से। बुध देव 21 अगस्त तक तो चतुर्थ भाव में रहेंगे, फिर उसके बाद बुध पंचम भाव में चले जाएंगे अपनी ही राशि में। कन्या राशि में बेहद ही शुभ और शानदार वक्त होगा, बढ़िया परिणाम होगा, आपकी बोलने की कला सुधर जाएगी, आपके अधूरे काम पूरे हो जाएंगे, आपको बुध देव धनवान बना देंगे। आपके अधूरे काम पूरे होने हैं, रुके हुए काम चल पड़ने हैं, वैवाहिक जीवन शानदार हो जाएगा। आप अपने बच्चों से सुख प्राप्त करेंगे, आपके बच्चों को सुख प्राप्त होगा, यादगार वक्त होगा, बाहर कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं, माता पिता की सेवा करेंगे, परिवार की जरूरतों को पूरा करेंगे, पैसा दौड़ा चला आएगा, तेज दिमाग के मालिक होंगे, पढ़ाई लिखाई में आगे होंगे, कमाल करेंगे पढ़ाई लिखाई में, आविष्कारी और चमत्कारी दिमाग होगा, नए तरीके खोजने में आप माहिर होंगे, परिवार का व्यापार बढ़ेगा, पुरानी चीजों को नया बना देंगे, सरकार से लाभ होगा, फिर से नई शुरुआत होगी, पुराना वक्त खत्म, नया दौर शुरू। तो यानी कि अब कुछ नया होने वाला है, बढ़िया होने वाला है वृषभ राशि वालों के लिए अगस्त के महीने में। प्रेमी प्रेमिका के लिए बहुत ही शानदार वक्त होगा। पत्रकारिता, लेखन से जुड़े लोगों के लिए बढ़िया वक्त होगा। मित्रता गहरी होगी, बच्चों का प्यार माता-पिता के प्रति होगा, माता-पिता बच्चों के बीच में जो संघर्ष था वो कम हो जाएगा, जो गैप था वो कम हो जाएगा, खेल कूद में दिल लगेगा, बढ़िया धन लाभ आएगा। घर हो, नौकरी हो, व्यापार हो, मेहनत हंड्रेड परसेंट आपको फलदायी रहेगी। आपको, आप इस समय में इतने दिमागदार होंगे, इतने काबिल इंसान होंगे कि लाल को पीला कह देंगे तो दुनिया उसको पीला कहेगी, दिन को रात कह देंगे तो दुनिया उसको रात कहेगी। जो आप कहेंगे वही दुनिया मान लेगी। जादूगर होंगे आप। जादूगर जैसे रुमाल से कबूतर बना देता है, कबूतर से नोट बना देता है, वैसे ही आप दुनिया को नचा देंगे। आप दिल भी जीत लेंगे और जमाने की खुशियों को भी जीत लेंगे। उज्जवल भविष्य, उज्जवल वर्तमान होगा आपका। मानो ईश्वर ने दोनों हाथों से आपको वरदान दे दिया हो। तीसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा सूर्यदेव की कृपा से। सूर्यदेव पहले सत्रह दिन तक तृतीय भाव में और बाद में चतुर्थ भाव में होंगे। कोई वाहन लेने का मन है, कोई संपत्ति, जमीन जायदाद बनाने का मन है तो ले सकते हैं, गाड़ी ले सकते हैं। बेहतर वक्त है, किसी बड़ी योजना को पूरा करने का बढ़िया वक्त है, आप सफल रहेंगे। कार्य क्षेत्र में, नौकरी में, व्यापार में सब कुछ आपके पक्ष में होगा, आपकी पकड़ मजबूत होगी, आप टीम के ऊपर राज करेंगे, टीम आपकी मजबूत होगी, आप अपने काम निकलवाने में कामयाब होंगे, आप सफल होंगे, डबल मेहनत करेंगे और ट्रिपल सफलता पाएंगे। आपके प्रयास छोटे हो सकते हैं लेकिन सफलता बड़ी होगी। मेहनत करने वालों पर ईश्वर मेहरबान होता है, तो अब आप पर भी मेहरबान है। गणित के जानकार होंगे, आत्मनिर्भर होंगे, बढ़िया ज्योतिषी होंगे, माता पिता से रिश्तों में प्यार बढ़ेगा, जुबान बड़ी ही लाभकारी होगी, आपके पास वो सब कुछ होगा जो होना चाहिए। मेहनत रंग लाएगी, हंड्रेड परसेंट सरकारी गैर सरकारी कामों में सफल होंगे, परीक्षा प्रतियोगिता में सफल होंगे। सूर्यदेव सरकार से जोड़कर लाभ दे देंगे, चाहे वो नौकरी का हो चाहे वो किसी प्राइवेट काम का हो। अत्यधिक सुंदर वक्त है अगस्त के महीने में। चौथा शुभ संकेत प्राप्त होगा शनिदेव की कृपा से। शनिदेव नवम भाव में होंगे। धीमे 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 आप तरक्की करते चले जाएंगे। दौड़िए नहीं, भागिए नहीं, आराम से कुर्सी पर बैठ के काम करिए, राजा बन के काम करिए, बॉस बन के काम करिए, नौकर मत बनिए। नौकर सिर्फ ईश्वर के बनिए, बाकी समाज में बॉस बनिए। बड़ों को सम्मान दीजिए, बड़ों का आशीर्वाद दीजिए। किस्मत वाले हैं आप, आपके मन चाहे काम पूरे होने वाले हैं। मकान बनेगा, दुकान बनेगी, वाहन आएगा। भैरव बाबा के मंदिर में शराब का दान दे दें, मजा आ जाएगा। पांचवा शुभ संकेत प्राप्त होगा गुरुदेव से। गुरुदेव ग्यारहवें भाव में होंगे, धन ही धन कमाएंगे। खर्चों पर थोड़ा काबू रखें, सब मिलेगा पर धीमी गति से। मीठी जुबान को रखिएगा, दुनिया जीत लेंगे। दुनिया की दौलत आपके कदमों में होगी। ईश्वर का नाम हो, जुबान मीठी हो और इरादे नेक हो तो अगस्त के महीने में वृषभ राशि वाले पैसों में तोले जाएंगे। पैसा भर भर कर आएगा आपके पास, आपको पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यकीन मानिए, सफलता के ये पांच शुभ संकेत आपको पूरे अगस्त में लाभ देते जाएंगे। कभी थोड़ा कम, कभी थोड़ा ज्यादा, लेकिन ये लाभ इतना होगा कि आपका दिल खुश हो जाएगा। आप कहेंगे बड़े दिनों के बाद भगवान फिर से मेहरबान हुआ है। इन संकेतों को फॉलो करिएगा, इन दिनों में अच्छे काम करिएगा, नियम कानून फॉलो करिएगा और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह सितारे बहुत मजबूत स्थिति में बैठे हैं तो आपकी गाड़ी बहुत अच्छी जाने वाली है अगस्त के महीने में। कुछ लोग कहते हैं कि हमें लाभ नहीं मिलता। लाभ वीडियो को देखने से नहीं, करने से मिलेगा। कर्म करने से पहले ये तय करें कि क्या ये कर्म आपके लिए बना है, क्या ये कर्म सही है। अगर आपके लिए बना है और आप सही तरीके से कर रहे हैं तो ही लाभ मिलेगा। क्या आपके ग्रह मजबूत हैं? अगर आपके ग्रह मजबूत नहीं है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अब जैसे मान लीजिए आप एक टीवी खरीद कर लेकर आए, है ना, आपने एक टीवी खरीदा, बड़ा दो लाख का टीवी खरीदा, लेकिन आपके घर में जो वोल्टेज आती थी ना, जो बत्ती आती है, उसकी पावर कम है, तो क्या होगा? टीवी तो बहुत अच्छा है लेकिन लाइट की जो वोल्टेज है वो कम है। अब लाइट की वोल्टेज कम है तो वो टीवी नहीं चलेगा, अगर चल भी गया तो दो दिन में फूक जाएगा। तो क्या हुआ, टीवी तो बहुत अच्छा खरीदा लेकिन आपने लाइट को बढ़ाने के लिए स्टेबलाइजर नहीं लगाया। तो स्टेबलाइजर क्या होता है? स्टेबलाइजर होता है पावर को बढ़ाने वाला। जहां पर डेढ़ सौ पावर आ रही थी और टीवी को चाहिए थी ढाई सौ, तो उसको ढाई सौ कर देगा। और टीवी और बत्ती के बीच में सुरक्षा चक्र लेकर खड़ा है कि अगर बत्ती कभी थोड़ी ऊपर और नीचे हो जाए लाइट तो टीवी को कोई नुकसान ना हो। इसी प्रकार से एस्ट्रोलॉजी में आपकी जो कुंडली है उसमें जो ग्रह कमजोर है उसको मजबूत करेंगे। आपकी जिंदगी और आपकी कुंडली के बीच में ग्रहों का जो उपाय है वो स्टेबलाइजर है। जब वोल्टेज ज़्यादा चाहिए होगी तो ज़्यादा कर देंगे उपायों से, कम चाहिए होगी तो कम कर देंगे। ना आपको कोई खतरा, ना आपकी फैमिली को कोई खतरा, ना नौकरी को कोई खतरा। तो भैया जब तक पावर नहीं होगी तब तक बल्ब भी अच्छी तरीके से नहीं जलेगा। जब तक ग्रहों में पावर नहीं होगी तब तक आपके ग्रह भी आपको अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे। तो समझिए, लाइट कम आती है तो स्टेबलाइजर लगा लेते हैं, वो भी तो जुगाड़ है ना, उपाय है। जब ग्रह कमजोर है तो ज्योतिष के उपाय करिए, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए ताकि आप चमक सके। वरना ऐसे अंधेरे में आधा जीवन बीत गया, आधा और बीत जाएगा। आपको, आप यकीन मानिए, अगर आप अपने आप बारे में नहीं सोचते हैं तो मैं आपके बारे में क्यों सोचूंगा, आपके पड़ोसी आपके बारे में क्यों सोचेंगे। आपको सोचना है क्योंकि जिंदगी आपकी है। तो अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह सितारे अच्छे हैं तो ये पांच शुभ संकेत आपको ट्रिपल धन दे देंगे, सारी जिंदगी आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। और अगर कमजोर हैं तो फिर कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ देखते रह जाएंगे और कमेंट बॉक्स में मेरे को या किसी को भी उल्टा सीधा बोलते रह जाएंगे। तो सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में लिखिए जय श्री राम और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए। जिनके ग्रह मजबूत होंगे वो लोग अगस्त के महीने में मालामाल बनेंगे, ये परम सत्य है। हरिओम, नमस्कार।